Hello everyone, welcome to this video lecture. और इस वीडियो में आज डिस्कस करेंगे pointing type questions of blood relation. तो जब कभी भी इस टाइप क्वेश्चन आते हैं तो इनको कैसे हम सॉल्व करेंगे वो देखेंगे इस वीडियो में। तो POINTING TYPE क्वेश्चन होते ही कैसे हैं, आपके पास सबसे पहले आपके पास स्टेटमेंट दे रखी होगी और फिर आपको रिलेशन पूछा होगा। तो स्टार्ट करते हैं आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन आ रहा है pointing to a lady Shilpa said she is the only daughter of my maternal grand wife, how Shilpa related to this lady. So जब भी क्वेश्चन आपके पास पॉइंटिंग का आएगा सबसे पहले पूरी स्टेटमेंट पढ़ो, उसके बाद उसको सॉल्व करने की ट्राई करो। अब आपने पूरी स्टेटमेंट पढ़ ली, अब इसमें दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला, कौन बोल रहा है आपने, तो क्वेश्चन देखा आपने कौन बोल रहा है, शिल्पा। अब नाम आ रहा है आपके पास तो आप नाम से कभी भी डिसाइड नहीं करोगे उस पर्सन का जेंडर। तो सबसे पहले किसने कहा है, शिल्पा, तो शिल्पा बना लेते हैं आपके पास। उसके बाद आपने क्वेश्चन में स्टेटमेंट पढ़नी कहाँ से स्टार्ट करनी है, जहाँ पे आपके पास माई आ जाए, आई आ जाए, मतलब अपने रिलेटेड कोई रिलेशन प्रेजेंट कर रहा हो, सो वहाँ से स्टार्ट करना है। तो आपने देखा क्या है, she is the only daughter of my, आ गया क्वेश्चन में माई, तो आप पहले माई को सॉल्व करोगे, माई मैटरनल ग्रैंडफादर्स वाइफ, ये आ रहा है आपके पास। तो कौन बोल रहा है, शिल्पा। शिल्पा क्या बोल रहा है, माई मैटरनल ग्रैंडफादर्स वाइफ, तो मतलब ग्रैंडफादर कौन आ गए उसके, नाना जी, और उनकी वाइफ क्या आ गई उसके, नानी। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले यहाँ पे ड्रा कर लोगे शिल्पा की मम्मा हो गए, फिर वहाँ पे कौन हो जाएगी, शिल्पा के मम्मा की मम्मा आ गई, तो मतलब शिल्पा की मैटरनल ग्रैंड फादर्स वाइफ आ गई आपके पास। अगर आप चाहे तो फादर्स भी बना सकते हो, ये आ गए ग्रैंड फादर और ये आ गई वाइफ। ठीक है, यहाँ तक आपको क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आप क्या करोगे, माई आ गया, यहाँ तक आपने सॉल्व कर दिया, ये वाली स्टेटमेंट आपने सॉल्व कर दी, और आप कौन से इंस्टेंट पे पहुँचे हो, इस इंस्टेंट पे हो आप। अब इसका क्या बोल रहा है, she is the only daughter, तो ओनली डॉटर है किसकी, my maternal grandfather wife. My maternal grandfather wife कौन आ गई, उसकी नानी, तो नानी की इकलौती बेटी कौन हो जाएगी, ये वाली। तो ये कौन है आपके पास, शिल्पा की मम्मा। ये कौन है आपके पास, ये है वो लेडी जिसके पॉइंट कर रही है। बट जब आप रिलेशन में देख रहे हो तो ये लेडी क्या है, शिल्पा की मम्मी है। अब आपको पूछ रहा है how Shilpa related to this lady, तो लेडी की शिल्पा कौन लगेगी आपके पास, सिंपल डॉटर भी लग सकती है, ये सन भी लग सकता है, यही आ जाएगा ना आपके पास। क्यों, क्योंकि आपको शिल्पा का जेंडर जो है वो पता नहीं है, ये आपके पास मेल है या फीमेल है, तो इसका सोल्यूशन आ जाएगा डॉटर या सन। अगर आपके पास शिल्पा मेल हो तो क्या आता, सन आता, और अगर फीमेल होती तो डॉटर आता। हम अपने से कभी भी डिसाइड नहीं करेंगे कि जो गिवन पर्सन है वो मेल है या फीमेल है। आई होप आपको समझ आ गया। सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने कहा क्वेश्चन में जो कौन पर्सन बोल रहा है उसको देखो आप। सबसे पहले देखा शिल्पा बोल रही है, तो शिल्पा को हमने ड्रॉ कर दिया। अब क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे जहां पे आपके पास माई वर्ड आ जाएगा, माई मैटरनल ग्रैंडफादर्स वाइफ, तो मेरे मैटरनल मतलब मम्मी के पापा की वाइफ, तो मम्मी जो है मेरे उनकी मम्मा आ गए, या आप बोल सकते हो मेरे नानी। अब क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है। अब आप इसको रिवर्स ऑर्डर में भी पढ़ सकते हो या जो आपको कन्वीनियंट लगेगा, आप रिवर्स ऑर्डर में पढ़ो या पूरी स्टेटमेंट पढ़ लो। अब बोला she is the only daughter of my maternal, maternal grandfather wife, तो मतलब मेरी नानी की इकलौती बेटी, तो कौन हो जाएगी, शिल्पा की मम्मी आ जाएगी। अब शिल्पा का जेंडर जो है वो पता नहीं है, या मेल है या फीमेल है, तो इसलिए हमने सॉल्यूशन क्या लिख लिया, डॉटर या सन। तो ये आ गया आपके पास पहला क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, pointing to Sameera in a video in a YouTube, Shilpa said. तो किसने कहा, शिल्पा ने। तो स्टार्ट करो आपके पास बनाना शिल्पा से। अब हम क्वेश्चन को कहां से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, माई, माई पे आ गया, my mother's maternal grandfather. अब शिल्पा की मम्मा, तो ये आ गई Shilpa mother's maternal grandfather, Shilpa की मम्मी की मैटरनल ग्रैंडफादर, तो मतलब शिल्पा की जो मम्मी है उनकी मम्मी होगी और फिर उनके पापा हो गए। तो क्वेश्चन की स्टेटमेंट यहाँ पे पहुंच गई है आपके पास, ठीक है। क्या बोल रहा है मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, मैंने कहाँ से स्टार्ट कर दिया, माई से। माई मदर्स, तो शिल्पा की मम्मी आ गई, उनके मैटरनल ग्रैंडफादर, तो मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब आप चाहो तो डॉटर यहाँ से कर सकते हो। अब आपको क्वेश्चन कहाँ पे पहुंच रखा है, इस पॉइंट पे पहुंच रखा है। तो अब बोल रहा है शिल्पा क्या बोल रही है, समीरा को पॉइंट करते हैं, she is the daughter of my mother's maternal grandfather, तो इनकी क्या है, वो बेटी है, तो ये आ जाएगी कौन आपके पास, समीरा, ये आ जाएगी आपके पास समीरा। यहाँ पे मैं बना लेता हूँ अच्छे से। तो ये जो पर्सन आ जाएगी ये कौन आ जाएगी, समीरा। अब समीरा और ये शिल्पा की जो मम्मी है, शिल्पा की नानी हो जो होगी, वो क्या हो जाएगी, बहनें हो जाएंगी। अगर यहाँ पे ओनली दे रखा होता कि ओनली डॉटर होती तो फिर यही वाला पर्सन आता, बट आपको ऐसे दे नहीं रखा तो अलग पर्सन आ जाएगा। अब बोल रहा है how Sameera is related to Shilpa's mother, तो शिल्पा की मदर की कौन लगेगी, मौसी, मतलब सिंपल आप बोलोगे आंट, तो आंट क्या आ जाएगा, इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। तो इस तरह से आपने पॉइंटिंग क्वेश्चन को अप्रोच करनी है, सॉल्व करनी है। अब ये क्वेश्चन देखो, ये आपके पास जो एयरफोर्स ग्रुप वाई का एग्जाम हुआ था 2021, उसका पी वाई क्यू है, वहीं से मैंने ये आपके पास क्वेश्चन लाया हुआ है। तो अब देखो क्या बोला, अमृता इंट्रोड्यूस विशाल सिंह। किसने इंट्रोड्यूस किया, अमृता ने विशाल को। और बोल कौन रहा है, विशाल बोल रहा है या अमृता, अमृता बोल रही है। देखो आपके पास क्वेश्चन में देखा, अमृता इंट्रोड्यूस विशाल सिंह, तो यहाँ पे हम बना लेते हैं आपके पास अमृता। अब आपके पास क्वेश्चन कहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे हम, जहाँ पे माई आ रहा है, माई, ठीक है। पहले सबसे पहले अगर आपको जिस तरह से आपने क्वेश्चन सॉल्व करना है, पहले एक बार पूरा क्वेश्चन पढ़ लो, ठीक है। क्या है, Amrita introduce Vishal saying he is the husband of the younger granddaughter of the father of my father. How Amrita related to Vishal if she is not the youngest in the family. क्या बोल रहा है कि अमृता जो है, ये आपके पास एक अलग से स्टेटमेंट आ गई इस क्वेश्चन में, तो इसलिए हम इसको साइड पे लिख लेते हैं। Amrita is not the youngest, वो सबसे छोटी नहीं है।
सिंपल। अब आप क्वेश्चन का आपने एक बार पूरा पढ़िए, जो आपको स्टेटमेंट कुछ अलग से स्टेटमेंट दे रखी होती है इस टाइप की, वो आपको पता चलेगी। अब माई फादर, तो अमृता के पापा आ गए, ये आ गया अमृता के पापा, ठीक है, इतना आपको पास समझ आ गया माई फादर। अब उसके बाद आप इसको रिवर्स में पढ़ना स्टार्ट करो, फिर यहाँ पे फादर आ रहे हैं तो अमरीका, अमृता के जो पापा हैं उनके पापा आ गए, ठीक है, अमृता के पापा के पापा आ गए यहाँ पे पर्सन, उनकी ग्रैंड डॉटर है, यंगर ग्रैंड डॉटर, तो मतलब अमृता के पापा की एक और बेटी होगी जो क्या होगी, यंगर ग्रैंड डॉटर होगी, किस पर्सन के लिए, इस पर्सन के लिए, तो इसकी तो आपके पास क्या आ जाएगी, बेटी आ जाएगी, तो ये क्या आ गई आपके पास, सिंपल फीमेल आ गई। इतना समझ आ गया। और क्या बोल रहा है, यंगर ग्रैंड डॉटर बना दी, और he is the husband, ही किसके लिए बोल रहा है, विशाल के लिए, तो उसका क्या है, ये हस्बैंड है, तो विशाल आ गया इसका हस्बैंड। अब बोल रहा है विशाल, देखो अमृता, इसलिए मैंने आपके पास एक स्टेटमेंट लिख रखी कि अमृता जो यंगेस्ट नहीं थी, मतलब अगर हम ये वाली स्टेटमेंट नहीं पढ़ते तो हम अमृता को और विशाल को हस्बैंड वाइफ कर लेते, बट वो वाइफ, विशाल की वाइफ कौन थी, वो जो यंगर ग्रैंड डॉटर थी अमृता के दादा की, या अमृता के पापा के, आप यहाँ पे कुछ भी समझ लो जैसे आपको कन्वीनियंट लगेगा। अब आपको बोला how is Amrita related to Vishal, तो विशाल की अमृता कौन लगेगी आपके पास, सिंपल सिस्टर इन लॉ लग जाएगी, ठीक है, कौन आ जाएगी, सिस्टर इन लॉ आ जाएगी। इस तरह से आपके पास क्वेश्चन जो था सॉल्व होना था। आपको मैं एक बार फिर से बताता हूँ, सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैं इसमें क्या किया, मैंने अमृता के बारे में दे रखा था वो लिखा। अब मैंने क्वेश्चन स्टार्ट किया माई फादर, तो अमृता के पापा आ गए, ठीक है, यहाँ पे आपके क्वेश्चन आ गए। अब he is the husband of younger grand daughter of the father, अब इसके फादर यहाँ पे, अब इसको मैंने कहा कि आप यहाँ से रिवर्स में पढ़ जाओ, फादर, आपको क्वेश्चन अमृता के पापा के पास पहुंचता, उनके पापा, तो मतलब अमृता के ग्रैंड फादर आ गए। अब बोल रहा उनकी ग्रैंड डॉटर, पर कौन सी वाली बोल रखी है, यंगर, तो आपने बना दी यंगर ग्रैंड डॉटर, कैसे हो जाएगी, अमृता के पापा की एक और लड़की हो जाएगी, और उसका हस्बैंड है कौन, विशाल, तो विशाल मैंने आपके पास ड्रॉ कर दिया। तो उसके बाद आपको ये स्टेटमेंट दे रखी थी ना कि यंगेस्ट जो है वो अमृता यंगेस्ट नहीं है, तो इसलिए ये यहाँ पे लिखी हुई थी। सो, अब पूछा था रिलेशन अमृता और विशाल के बीच, तो विशाल की अमृता कौन लगेगी, सिस्टर इन लॉ लगेगी, तो ये था इसका सॉल्यूशन। अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या क्वेश्चन है, a man pointing to a photograph says the lady in the photograph is my nephew maternal grandmother, how is the lady in the photograph related to man who has no other sister. मतलब जो फोटो में पॉइंट कर रखी है खाली वही बहन है, उसकी अलग कोई बहन है नहीं। तो सिंपल देखते हैं, सबसे पहले कहा किसने, a man pointing to a photograph से, तो मतलब एक मैन ने कहा, मैन है तो क्या होगा आपके पास, मेल होगा। इतना क्लियर आ गया आपके पास। तो क्वेश्चन हम स्टार्ट करेंगे माई से, माई नेफ्यूज मैटरनल ग्रैंड मदर। तो माई नेफ्यू, नेफ्यू कैसे आ जाएगा, इसकी बहन होगी कोई, ठीक है।
इसकी बहन का क्या होगा, सन होगा, नेफ्यू। इतना समझ आ गया। माई नेफ्यूज बना दिया आपने। मैटरनल ग्रैंड मदर, तो इसकी मैटरनल ग्रैंड मदर कौन होगी, इसकी नानी, मतलब ये जो मैन है इसकी मम्मा आ गए, वो यहाँ पे आ गया आपका क्वेश्चन। तो अब आ गया lady in the photograph is my, तो मतलब यही तो लेडी है आपके पास, ये क्या आपके पास वही लेडी है। अब बोले how is a lady related to the man, to the man sister, man sister से आपने रिलेट करना, who has no other sister, मतलब उसकी इकलौती यही बहन है। तो ये है आपके पास मैन की सिस्टर, तो मैन की सिस्टर की लेडी कौन लग जाएगी आपके पास, सिंपल मदर आ जाएगी। सिंपल क्या आ जाएगा आपके पास, मदर आ जाएगी। तो ये आ गया आपके पास सॉल्यूशन। देखो आपने स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ी, फिर आपके पास आपने माई से स्टार्ट कर दिया सॉल्व करना, तो ईजी आ गया आपके पास। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, pointing to a girl Rahul said, तो कौन बोल रहा है आपके पास, राहुल बोल रहा है। तो राहुल से हम स्टार्ट करेंगे, इतना क्लियर हो गया आपको। अब राहुल क्या बोल रहा है, माई, माई ग्रैंड फादर्स, तो राहुल है, राहुल के पापा होंगे, ग्रैंड फादर क्या आ गए, उनके पापा, राहुल के पापा के पापा ग्रैंड फादर हो गए, ठीक है। Only daughter in law, only daughter in law, only daughter in law कैसे होगी, तो मतलब उनका इकलौता बेटा है कौन, राहुल के पापा, तो डॉटर इन लॉ आ गई उनकी बहू, तो राहुल की क्या आ जाएगी, वो मम्मा आ जाएंगे। इतना क्लियर हो गया। ओनली सन, अब उनका इकलौता बेटा कौन होगा, खाली आपके पास और कोई स्टेटमेंट नहीं दे रखी तो क्या दे रखा है, मतलब राहुल है, तो राहुल क्या है यहाँ पे मेल है, उनका इकलौता बेटा कौन आ गया, राहुल, राहुल। तो आपके पास my grandfather's only daughter in law only son यहाँ तक आ गया। तो अब बोल रहा है she is only daughter in law of, तो अब क्वेश्चन आपके पास कहाँ आया है, राहुल। तो राहुल की इकलौती डॉटर इन लॉ आ रही है, तो राहुल का क्या होगा, एक सन होगा, तो उसकी वाइफ हो जाएगी वो गर्ल जिसको पॉइंट करके राहुल बोल रहा है। तो अब आ रहा है राहुल की वो गर्ल क्या लग जाएगी, सिंपली डॉटर इन लॉ लग जाएगी, बहू लग जाएगी। आप क्वेश्चन को इस तरह से देखो, सबसे पहले आपने माई से स्टार्ट कर दिया, माई ग्रैंड फादर, तो राहुल के ग्रैंड फादर आ गए, ठीक है। ओनली डॉटर इन लॉ, तो मतलब उनका इकलौता बेटा है तो उसकी वाइफ हो जाएगी, तो मतलब राहुल की मम्मा आ गई। उनका इक-, इकलौता सन, तो वो कौन आ गया, राहुल। अब क्वेश्चन आपके पास राहुल के पास पहुंच गया है। अब बोल रहा है she is the only daughter in law of इसका, ऑफ माई दिस स्टेटमेंट, तो इस स्टेटमेंट से आपके पास कौन आया पर्सन, राहुल। तो राहुल की इकलौती बहू, तो मतलब राहुल का एक बेटा होगा, फिर उसकी वाइफ होगी, तो राहुल की वो अपने बेटे की वाइफ क्या लग जाएगी, डॉटर इन लॉ, बहू लग जाएगी। तो ये आ गया इसका सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। Pointing to a person Ram said, किसने कहा, राम ने। तो जो पर्सन कह रहा है सबसे पहले उसको लिख लेंगे हम। He is the only brother of my father's mother daughter, how is the person related. सबसे हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे, माई, माई फादर्स मदर, राम है तो राम के पापा आ गए, उनकी मम्मा की बेटी, तो राम के पापा की क्या आ गई, वो बहन आ गई। इतना आपको क्लियर हो गया। अब क्या आ रहा है, he is the only brother of my, तो ये जो राहुल के पापा की बहन आई, उनका इकलौता भाई कौन आएगा? सॉरी राम के पापा आ जाएँगे, राम के पापा। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, माई फादर्स मदर, राम है, राम के पापा आ गए, राम के पापा की मम्मा आ गई, उनकी बेटी, ये आ गई बेटी। तो इतना स्टेटमेंट का तो आ गया आपके पास ये डॉटर, ये वाला पर्सन आ गया, ठीक है। He is the only brother of daughter, इसका इकलौता भाई होगा ये वाला, तो ये इकलौता भाई होगा। अब क्वेश्चन आपका कहाँ पे टर्मिनेट हो गया, यहाँ पे हो गया। How is a person related to Ram, तो राम का ये पर्सन क्या लग जाएगा, सिंपली फादर लग जाएगा, क्योंकि राम तो उसका सन नहीं है ना, तो सिंपल आ गया आपके पास क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या आ गया, फादर्स, तो ये आ गया इसका सोल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, POINTING to a picture of a girl Ananya said she is the only daughter of the only daughter of my maternal grandmother, how is the girl related to the Ananya if Ananya is a female. अब अनन्या क्या बोल रखी है आपके पास, क्या है, फीमेल है। तो अब आपके पास POINTING to a girl, POINTING to a picture of a girl, Ananya बोल रही है, क्या बोल रही है अनन्या, और अनन्या आपके पास क्या है, फीमेल है। तो इस तरह से माई से स्टार्ट करेंगे, माई मैटरनल ग्रैंड मदर, तो अनन्या है, उनकी मम्मी होंगी, उनकी मम्मा की मम्मा आ जाएँगी अनन्या के मैटरनल ग्रैंड मदर। इतना तो क्वेश्चन यहाँ पे आ गया इस पर्सन पे आपके, इतना सॉल्व करने के बाद। अब she is the only daughter of the daughter, वो इकलौती बेटी है उसकी बेटी की बेटी, तो मतलब इकलौती बेटी आ गई, इस पर्सन की इकलौती बेटी ये आ गई, और वो कौन सी आएगी, इकलौती बेटी यही आ जाएगी, तो मतलब वो कौन सा आ गया पर्सन, अनन्या पे आ गया। How is the girl related to Ananya if Ananya is a female, female ही रखी मैंने, तो गर्ल क्या होगी वो, अनन्या खुद ही तो होगी, अनन्या इटसेल्फ आ जाएगी, हर सेल्फ आ जाएगी। आप चाहते इसको देखो कैसे कर लो, ये आ गया पर्सन, तो इसको मैंने कहा था रिवर्स ऑर्डर में कर लो डॉटर, तो आपके पास अनन्या की मैटरनल ग्रैंड मदर आ गई थी ना, तो उनकी इकलौती बेटी आ गई अनन्या की मम्मा, ठीक है। अब उनकी इकलौती बेटी, तो उनकी इकलौती बेटी कौन होगी, अनन्या, क्योंकि अनन्या फीमेल बता रखी है, तो यही आ गया। तो अब आपको पूछा था अनन्या का उस पर्सन के साथ क्या रिलेशन होगा, तो वो आपके पास क्या आ रही है, अनन्या ही खुद आ रही थी आपके पास, तो ये आ जाएगा इसका सॉल्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है POINTING to a girl Hema said she is the daughter of my mother's in law only child, how is the girl related to him. आप स्टार्ट करते हैं, कौन बोल रहा है, हिमा, हिमा, तो यहाँ पे लिख लेते हैं आपके पास Hema, my mother's in law only child, तो हिमा है, हिमा की मदर इन लॉ कैसे हो जाएगी, तो मतलब हिमा क्या है आपके पास, फीमेल पर्सन है। अब इसका हस्बैंड होगा, उनकी मम्मा क्या हो जाएँगी हिमा की, ओनली क्या आ जाएगी, मदर इन लॉ। अब उनका ओनली चाइल्ड है, तो मतलब क्या आ गया, हिमा का हस्बैंड आ गया, क्या आ गया, हिमा का हस्बैंड। अब बोला she is the daughter of इतने my mother's in law only child, क्या आ गया उसका हस्बैंड, तो डॉटर ऑफ माई हस्बैंड, तो इसकी बेटी आ गई वो गर्ल।
तो अब आ रहा how is girl related to Hema. अगर इसके हस्बैंड की गर्ल है वो डॉटर है, तो हेमा की भी क्या होगी, बेटी होगी, तो हेमा की वो क्या लग जाएगी, सिंपली डॉटर। तो सी ऑप्शन क्या है इसका, डॉटर, तो डॉटर आ जाएगा इसका सॉल्यूशन। तो इस तरह से आपके पास ये क्वेश्चन सॉल्व होना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास देखो UK SSC forest guard exam में आपके पास ये क्वेश्चन आ रखा था। POINTING to a girl, a teacher said she is the only daughter of the only son of the wife of the father-in-law, my wife. How is she related to the teacher? तो ये क्वेश्चन है आपके पास सिंपली। आपके पास बोल कौन रहा है, सबसे पहले आपका जो मोटिव होता है क्वेश्चन सॉल्व करने का वो बोल रहा है आपके पास टीचर। अब टीचर आपके पास मेल भी हो सकता है और फीमेल भी हो सकता है। अब टीचर का आपको जेंडर तो पता नहीं है, तो सबसे पहले हम टीचर लिख लेंगे। अब स्टार्ट करेंगे माई, माई वाइफ, तो टीचर क्या आ गया आप, आपके पास मेल आ गया। अब आ गई इसकी वाइफ, ये आ गई टीचर वाइफ लिख लिया, टी डब्ल्यू लिख लिया। यहाँ पे आ गया अब आपको क्वेश्चन। अब बोल रहा है she is the only daughter. अब ऐसे नहीं देखो, अब आप देखो टी डब्ल्यू आ गया मतलब टीचर की वाइफ, रिवर्स में फादर इन लॉ, तो मतलब टीचर की वाइफ के फादर इन लॉ कौन आएगा, टीचर के पापा हो जाएँगे, टीचर के पापा आ गए। वाइफ ऑफ दस, तो मतलब उनकी वाइफ आ गई। ओनली सन, उनका इकलौता बेटा कौन आ गया, टीचर, और उसकी इकलौती बेटी, तो मतलब टीचर की बेटी आ गई आपके पास, सिंपली टीचर की बेटी आ गई। तो जिसको पॉइंट कर रहा था मतलब वो कौन आ गई, girl. So how is she related to the teacher, तो टीचर की वो क्या लग जाएगी आपके पास, सिंपल डॉटर लग जाएगी। क्या लग जाएगी आपके पास, डॉटर। कैसे आ जाएगी, आप सिंपल क्वेश्चन को समझो। सबसे पहले आ रहा था टीचर बोल रहा माई वाइफ, तो टीचर की वाइफ आ गई। अब मैंने कहा इसको रिवर्स ऑर्डर में करो, father in law, father in law आ गया, तो मतलब टीचर की वाइफ का फादर इन लॉ कौन होगा, टीचर के पापा होंगे। इतना समझ आ गया। Wife of the father in law मतलब टीचर के पापा की वाइफ आ गई, ये वाला पर्सन आ गया टीचर के फादर की वाइफ, मतलब टीचर की मम्मा आ गई। ओनली सन, तो ओनली सन कौन है उनका, टीचर ही हो जाएगा क्योंकि बेटा तो वही है और, और कोई बेटा तो है नहीं। और उसकी इकलौती बेटी, तो इकलौती बेटी आ गई गर्ल, तो टीचर की गर्ल क्या लग जाएगी, सिंपली डॉटर, तो डॉटर आ गया इसका सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Introducing a man women said, women ने क्या कहा, माई फादर, तो वुमेन के पापा आ गए, ठीक है, माई फादर आ गए। His wife is the only daughter of my father, only daughter, इकलौती बेटी तो कौन आ जाएगी वो आपके पास, सिंपली वुमेन ही आ जाएगी। इकलौती बेटी वुमेन ही आएगी क्योंकि वुमेन का आपको जेंडर पता है। हिज वाइफ, एक मैन को इंट्रोड्यूस करते हैं, अब डॉटर आ गई कौन, वुमेन, उसकी वाइफ, तो मतलब वुमेन क्या है, किसकी वाइफ होगी, उस मैन की जिसको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं कौन, वो वुमेन, वुमेन बोल रही है। तो how the man related to the वुमन, वुमन का वो मैन क्या लग जाएगा, सिंपली हस्बैंड लग जाएगा, हस्बैंड ही आ जाएगा ना आपके पास। आप क्वेश्चन समझो, माई फादर, तो मतलब वुमेन के फादर आ गए आपके पास सबसे पहले woman father. His wife is the only daughter of woman father, तो वुमन फादर की इकलौती बेटी को, बेटी कौन आ गई, वुमेन। तो वुमेन किसकी वाइफ है, हिज, हिज कौन आ गया आपके पास, मेल, तो मेल मैन की वाइफ है, वो कर लिया आपने। तो वुमेन और मैन में क्या रिलेशन आएगा आपके पास, सिंपल हस्बैंड वाइफ का रिलेशन आएगा, तो वही आपके पास यहाँ पे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, pointing out a lady a girl said, एक लड़की क्या बोल रही है, गर्ल बोल रही है, तो आपके पास गर्ल लिख लिया। सॉल्व क्या करेंगे, my father's, my father's only son, तो इसके पापा आ गए, उनका इकलौता बेटा, तो मतलब इसका क्या हो जाएगा, वो भाई हो जाएगा, गर्ल का भाई आ जाएगा आपके पास। इतने का आ गया गर्ल ब्रदर आ गया। ग्रैंड मदर, तो मतलब गर्ल के जो भाई उसकी ग्रैंड मदर क्या होगी, गर्ल के पापा की मम्मा आ जाएँगी सिंपली। अब आ गया she is the daughter in law of, अब उनकी डॉटर इन लॉ, अब उनकी डॉटर इन लॉ। अब यहाँ पे देखो दो तीन स्टेटमेंट बन सकती है। अब अगर यहाँ पे उनका इकलौता बेटा ओनली सन दिया होता तो इस पर्सन की वाइफ होती, इस पर्सन की वाइफ होती, या क्या पता इनका दूसरा पर्सन है उसकी वाइफ हो सकती है, इनका क्या है दूसरा बेटा है उसकी वाइफ भी हो सकती है, या इसकी पर्सन की भी वाइफ हो सकती है। तो आपके पास कोई कंफर्म रिलेशन नहीं दे रखा है, ये गर्ल आ रही है, यहीं पे आपका क्वेश्चन था, तो ये वो गर्ल आ रही है आपके पास, यही क्या आ रही है आपके पास, वो गर्ल आ रही है जिसका रिलेशन दे रखा है। तो ये गर्ल आ गई, ये भी अच्छे से बना लेते हैं, तो ये वो गर्ल आ रही है। अब आपको पूछा है, सॉरी ये लेडी आ रही है, वो जो लेडी का क्वेश्चन में डिटरमाइन करने के लिए बोल रखा है, ये लेडी आ रही है, तो गर्ल की लेडी क्या हो सकती है, ये मम्मा भी हो सकती है, आंट भी हो सकती है, तो आप सिंपली बोल सकते हो कांट बी डिटरमाइन, क्योंकि अब हमें ये जो ग्रैंड मदर है इसका पता नहीं इसके पास एक बेटा है या दो बेटे हैं, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा क्वेश्चन मेंशन नहीं। अगर ओनली सन दे देता, ओनली डॉटर इन लॉ दे देता, तो मतलब फिर इस जो गर्ल है इसके पापा की ही वाइफ हो जाती, उसकी मम्मा आ जाती सिंपल। बट अब हमें, हमने तो ये भी एज्यूम करना है कि हमें पता नहीं है अब एक बेटा या दो बेटे, हमने मान लिया अब कितने भी बेटे हो सकते हैं इस पर्सन के, तो इसलिए आपका सोल्यूशन क्या आएगा, कांट बी डिटरमाइन। मैं आपको फिर समझा रहा हूँ, गर्ल सैड, गर्ल ने क्या कहा, माई फादर्स ओनली सन, तो उसके पापा का इकलौता बेटा कौन आ गया, गर्ल का भाई आ गया। ग्रैंड मदर, तो गर्ल की भी दादी आ गई, ठीक है, उसकी बहू है, तो बहू अब वहाँ पे अगर मान लो दो बेटे हैं जो गर्ल की दादी माँ है, तो उनके दो बेटे, एक तो फिर उन गर्ल की मम्मा आ जाएंगी और एक आंट आ जाएंगी, बट आपके क्वेश्चन में ऐसा कोई क्लियरली मेंशन थोड़ी ना है, तो इसलिए हम क्या इस क्वेश्चन का आंसर दे देंगे, कांट बी डिटरमाइन। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, pointing to a photograph of a boy Suresh said, किसने कहा, सुरेश ने कहा।
अब माई मदर तो सुरेश है, सुरेश की मम्मा आ गई, ठीक है, इतना क्या आ गया, सुरेश मदर्स। ओनली सन, तो ओनली सन कौन हो जाएगा उनका, फिर सुरेश ही आ जाएगा, सुरेश आ गया, ठीक है। Only son, he is the son of only son, तो सुरेश का वो क्या आ गया, सन, कौन, जो बॉय को रिप्रेजेंट कर रहे थे। अब पूछा है how is Suresh related to that boy, तो बॉय का सुरेश का लग जाएगा सिंपल फादर्स आ जाएगा। अब हमें क्या था, आपको बोल रखा था कि जो माई मदर सुरेश की मम्मा आ गए तो वो कर दिया। अब उनका इकलौता बेटा, उनका इकलौता बेटा कौन आ जाएगा आपके पास, सुरेश। अब उसका सन वो रखा था, तो बॉय का सुरेश क्या लग जाएगा, सिंपल फादर्स आ जाएगा। तो ये आ गया सॉल्यूशन। अब आ रहा है pointing out a lady, pointing out a lady Rajan said. अब राजन बोल रहा है, क्या बोल रहा है राजन, देखते हैं, स्टार्ट करेंगे माई मदर, तो मतलब राजन की मामा, ठीक है, हस्बैंड। अब हम रिवर्स में स्टार्ट करेंगे तो राजन के क्या आ गए, पापा, मदर्स, तो उसके पापा की मम्मी आ गई राजन की दादी। She is the daughter of the woman who is the mother, तो इसकी डॉटर आ गई, तो मतलब इसकी डॉटर आ गई तो राजन के पापा की क्या आ जाएगी, बहन आ जाएगी ना। सिंपल है आपके पास, देखो मैं आपको फिर समझा रहा हूँ क्या है आपके पास क्वेश्चन। क्वेश्चन में आपके पास माई मदर, माई तो कौन, राजन, राजन की मम्मा आ गई, ठीक है। इसके बाद बोल रहा है हस्बैंड, तो राजन के पापा आ गए। अब राजन के पापा क्या मम्मा आ गए, मम्मा आ गए। अब उनकी डॉटर आ गई तो ये वाली पर्सन आ गई। अब राजन के लिए लेडी क्या होंगे, इसके सिंपल आंट होंगे, बुआ होंगे आपके पास, तो बुआ वगैरह ऐसा ऑप्शन कोई है नहीं, तो सिंपल क्या है, आंट ही आ जाता है वो। तो सोल्यूशन कितना आ गया इसका, ए पार्ट जो क्या था, आंट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं, pointing to a photograph a woman है, तो क्या कह रही है वुमेन, देखते हैं आपके पास। My, my mother in law, my mother in law, तो मतलब वुमेन है, हस्बैंड होगा वुमेन का कोई, ये वुमेन हस्बैंड है, उनकी मम्मा, तो ये आ गई वहाँ पे mother in law. This man son sister, अब यहाँ पे क्या आ रखा है, वुमेन का हस्बैंड, वुमेन के हस्बैंड की सन सिस्टर। देखो आप उस क्वेश्चन को अपने अच्छे समझना है। माई मदर्स इन लॉ, ये आ गया आपके पास, माई मदर्स इन लॉ आ गया, बिल्कुल आ गया आपके पास माई मदर इन लॉ, तो यहाँ पे आ गया person. This man son sister, तो इस पर्सन की जो सन है उसकी बहन है आपके पास आ रखी है। आपके पास देखो ये क्वेश्चन समझो, ये वाले पर्सन, ये वाला पर्सन जो है, ये वाला पर्सन क्या है आपके पास, ये वाला पर्सन है आपके पास वुमेन का हस्बैंड है और उसके मम्मा है आपके पास ये वाले पर्सन। तो this man son sister is my, तो मतलब ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है सिस्टर, तो इसका कोई भाई होगा, और इस मैन का क्या है, सन की सिस्टर, तो यही पर्सन आ गया आपके पास, मैन के सन की सिस्टर आ गई, ठीक है। मैन के सन की सिस्टर कौन है, जो वुमेन के हस्बैंड की मम्मा आ गए, तो जो आपने यहाँ पे ड्रॉ कर रखी है यहाँ पे इस पॉइंट पे। अब आपको पूछा है how is the woman husband related to the man in the photograph. अब वुमेन का जो हस्बैंड है, वुमेन का हस्बैंड ये आ गया, इस मैन का क्या आ जाएगा सिंपली आपके पास, क्या आ जाएगा इसका ग्रैंडसन, क्योंकि दो जनरेशन गैप आ रहा है, सिंपली क्या आ जाएगा ग्रैंडसन। इसको आपको अच्छे से समझना, देखो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है ये आपको कंफ्यूजन कर सकती है। क्या कर दिया, सबसे पहले आपने माई मदर्स इन लॉ निकाल लिया, वुमेन है उसका हस्बैंड होगा और उसके मम्मा आ गए। अब this man son sister, this man son sister, तो एक मैन है उसका सन की बहन कौन है, वुमेन के हस्बैंड की मम्मा आ गई, तो जो आपके पास ये पर्सन है सिंपली। तो अब आपके पास वुमेन का हस्बैंड इस मैन का क्या लग जाएगा, ग्रैंडसन, तो ग्रैंडसन आ गया इसका सॉल्यूशन। देखो ट्रिकी क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं, बस आपको अच्छे से स्टेटमेंट पढ़नी है, उसके बाद सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है pointing to a man a woman said, woman ने क्या कहा, woman my mother's only daughter, तो माई मदर वुमेन है, वुमेन की मम्मा, उसकी इकलौती डॉटर कौन आ गई, वुमेन ही आ जाएगी, ये आ गया। अब देखो यहाँ तक, यहाँ तक तो आ रखी खुद वुमेन ही है आपके पास। His mother is the daughter of woman, उसकी माँ क्या है, वुमेन की डॉटर है, तो वुमेन की डॉटर आ गई किसकी, उस पर्सन की जो मैन की मम्मा आ गई, तो सिंपली आ गया आपके पास सोल्यूशन। अब बोल रहा है वुमेन का वो मैन कौन लग जाएगा आपका, सिंपली क्या आ जाएगा ग्रैंडसन, तो ग्रैंडसन आ गया इसका सॉल्यूशन। तो आई होप आपको ये जो मैंने डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन डिफरेंट वेरिएशन के बेस करवाए हैं पॉइंटिंग के, वो आपको समझ आ गया। पॉइंटिंग में आपने डायरेक्टली माई वर्ड देखो, उसके बाद आप स्टेटमेंट पढ़ लो, सॉल्व हो जाएगा आपके पास। अगर आपको इतने मैंने पंद्रह क्वेश्चन जो है मैंने इसमें आपको पॉइंटिंग के प्रैक्टिस करवाए, अगर आपको पॉइंटिंग में कुछ भी समझ नहीं आया या आप इसमें और प्रैक्टिस क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आप सिंपली कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं आपको और क्वेश्चन इसके बेस जो है वो प्रैक्टिस करवा दूंगा। तो अब ये आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे पजल्स टाइप होता है आपके पास, जिसमें आपके पास प्रोफेशन भी दे रखा होगा और उनमें रिलेशन हमको फाइंड करना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ न्यू टॉपिक देखेंगे आपके पास BLOOD RELATION का। ठीक है, थैंक यू। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है आप फीडबैक जरूर दीजिएगा अपना कमेंट सेक्शन में। Thank you, take care, bye, जय हिंद।